क्या आप चाहकर भी रिश्ते में नहीं आ पा रहे हैं और जानना चाहते हैं क्यों आप सिंगल? नमस्ते, मेरा नाम है जीविका और मैं हूं एक tarot card रीडर और आज मैं आपको बताऊंगी reasons why are you single as per your zodiac sign. तो चलिए शुरू करते हैं Zodiac sign एरीज से। एरीज के लिए कार्ड आया है six of cups. Six of cups का मतलब ये है कि एरीज को ट्रस्ट इश्यूज रहते हैं और ट्रस्ट इश्यूज एरीज को आते हैं अपने पास्ट relationship एक्सपीरियंसेस से, जिनकी वजह से एरीज आगे आने वाले प्रपोजल्स को या रिश्तों को ठुकरा देते हैं। अगर एरीज चाहते हैं कि वो सिंगल ना रहे और relationship में आए तो उनको नए इंसान को मौका देना पड़ेगा, प्रपोजल्स एक्सेप्ट करने पड़ेंगे। ये तो रहा एरीज। अब देखते हैं टॉरस क्यों सिंगल रह जाते हैं। तो टॉरस के लिए कार्ड आया है page of wands. Page of wands का मतलब ये है कि टॉरस के पास होती है एक लिस्ट टर्म्स एंड कंडीशंस की, जो सामने वाले को फुलफिल करनी होती है, वो तभी relationship में आता है या वो तभी उसका प्रपोजल एक्सेप्ट किया जाता है। टॉरस को ये ध्यान में रखना होगा कि अगर वो अपने टर्म्स एंड कंडीशंस ही टिक ऑफ करने का वेट करते रहेंगे तो वो सिंगल ही रह जाएंगे। अगर टॉरस relationship में आना चाहते हैं और सिंगल ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहते हैं तो उनको कहीं ना कहीं एडजस्ट करना पड़ेगा। चलिए देखते हैं जेमिनाई का क्या रीज़न है सिंगल रह जाने का। तो जेमिनाई के लिए कार्ड आया है six of swords. Six of swords का मतलब ये है कि जेमिनाई अपने इमोशनल इश्यूज़ में, चाहे वो उनके कोई फैमिली से इशू आ रहा हो या उनके पास्ट relationship का इशू हो, वो उसमें इतने उलझ जाते हैं, मूव ऑन नहीं हो पाते हैं, जिस वजह से वो आगे किसी भी नए प्रपोजल को एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं और किसी भी नए रिश्ते की शुरुआत नहीं कर पाते हैं। अगर जेमिनाई चाहते हैं कि वो अपनी सिंगल ज़िंदगी ना बिताएं और relationship में आए तो उनको कहीं ना कहीं अपने इमोशनल इश्यूज़ से डील करना होगा, उसका सॉल्यूशन निकालना होगा और मूव ऑन होना होगा, तभी वो आगे के प्रपोजल्स एक्सेप्ट कर पाएंगे और एक अच्छा रिश्ता आगे निभा पाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि कैंसर ज़ोडिएक क्यों सिंगल रह जाता है। तो कैंसर के लिए कार्ड आया है two of cups. Two of cups का मतलब ये है कि अगर कैंसर को कोई पसंद है या जिनसे किसी से वो relationship में भी आना चाहते हैं तो वो सामने वाले का ही वेट करते रह जाते हैं कि वो आए और प्रपोज करे। कैंसर खुद से प्रपोजल नहीं देता है, वो सिर्फ इंतज़ार करता रह जाता है, इसलिए कैंसेरियन सिंगल रह जाते हैं। अगर कैंसेरियन चाहते हैं कि वो relationship में आए और सिंगल ना रहे तो आपको खुद भी अप्रोच करना पड़ेगा। सामने वाले के पास जाइए, उनसे बात कीजिए, उनको प्रपोज कीजिए और relationship में आइए। चलिए देखते हैं कि लियो क्यों सिंगल रह रहा है। सो लियो के लिए कार्ड आया है ten of pentacles. Ten of pentacles का मतलब ये है कि लियो लव relationship से रिलेटेड खुद डिसीजन नहीं लेता है और लोगों के पास जाके एडवाइस लेता है इंसान के बारे में, relationship के बारे में, जिस वजह से वो सिंगल रह जाते हैं। सो, अगर लियो चाहते हैं कि वो relationship में आए और सिंगल ना रहे तो उनको लोगों से एडवाइस लेनी बंद करनी होगी, खुद से सोचना होगा और प्रपोजल को एक्सेप्ट करना होगा। तो ये था लियो क्यों सिंगल रह जाते हैं। अब हम देखते हैं कि वर्गो क्यों सिंगल रह रहा है। सो, वर्गो के लिए कार्ड आया है queen of pentacles. Queen of pentacles का मतलब ये है कि वर्गो relationship से रिलेटेड या लोगों से रिलेटेड काफ़ी कैलकुलेटिव हो जाते हैं। वो इंसान नहीं परखते, वो उसका पैसा परखते हैं और अपने फ़ायदे परखते हैं, जिस वजह से वो सिंगल रह जाते हैं। सो वर्गो अगर चाहते हैं कि वो relationship में आए और एक हेल्दी relationship में हो तो उनको थोड़ा कम कैलकुलेटिव होना पड़ेगा और थोड़ा इमोशनल साइड पर सोचना पड़ेगा रादर देन थोड़ा फाइनेंशियल या मॉनेटरी साइड पे। तो चलिए देखते हैं स्कॉर्पियो क्यों रह रहा है सिंगल, क्या है उसका रीज़न। तो स्कॉर्पियो के लिए कार्ड आया है three of wands. Three of wands का मतलब ये है कि स्कॉर्पियो बहुत ही वक्त ज़ाया कर देते हैं सामने वाले को ऑब्जर्व करने में, उनको अप्रोच करने में या उनका प्रपोजल एक्सेप्ट करने में। कहीं ना कहीं स्कॉर्पियो सही समय का वेट करते करते ही टाइम गवा देते हैं। अगर स्कॉर्पियो चाहते हैं कि वो सिंगल ना रहे और relationship में आए तो स्कॉर्पियो को ज़्यादा वेट नहीं करना है, जल्दी से ऑब्जर्व करना है और तुरंत एक्शन लेना है। चलिए देखते हैं सैगिटेरियस के सिंगल रहने के पीछे क्या रीज़न है। तो सैगिटेरियस के लिए कार्ड आया है ten of wands. Ten of wands का मतलब ये है कि सैगिटेरियस अपनी जिम्मेदारियों से भागते हैं। relationship में आने की जिम्मेदारी, relationship की जिम्मेदारी, relationship निभाने की जिम्मेदारी। वो डर जाते हैं जिम्मेदारी उठाने से और मेहनत करने से। अगर सैगिटेरियस चाहते हैं कि वो relationship में रहें या उनका कोई अच्छा relationship हो और वो सिंगल ना रहे तो उनको जिम्मेदारियों से नहीं भागना है। आपको जिम्मेदारी निभानी पड़ेगी, उठानी ही पड़ेगी, चाहे थोड़ी ही सही। तो चलिए देखते हैं कैप्रिकॉन्स क्यों सिंगल रह रहे हैं और क्या है उसका रीज़न। सो कैप्रिकॉन के लिए कार्ड आया है knight of cups. Knight of cups का मतलब ये है कि कैप्रिकॉन्स इमोशनल अटैचमेंट से डरते हैं, वो नहीं उठा सकते हैं इमोशनल अटैचमेंट का भार और भागते हैं इमोशनल अटैचमेंट से, जिस वजह से कैप्रिकॉन सिंगल रह जाते हैं। अगर कैप्रिकॉन चाहते हैं कि वो relationship में आए और सिंगल ना रहे तो उनको इमोशनल अटैचमेंट से भागना नहीं है। तो चलिए देखते हैं क्या रीज़न है एक्वेरियस के सिंगल रह जाने का। तो एक्वेरियस के लिए कार्ड आया है queen of cups. Queen of cups का मतलब ये है कि एक्वेरियस बहुत ही सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, उनको सिर्फ अपनी अच्छाइयाँ दिखती हैं और वो सिर्फ अपने में खुश होते रहते हैं। सामने वाले की ना अच्छाइयाँ देखते हैं और उनको सामने वाले से मतलब ही नहीं होता, इस वजह से वो सिंगल रह जाते हैं। अगर एक्वेरियस चाहते हैं कि वो relationship में आए तो उनको सामने वाले की कदर करनी चाहिए, उसकी इम्पोर्टेंस होनी चाहिए, उनकी भी अच्छाइयाँ देखनी पड़ेंगी, तभी वो relationship में आ पाएंगे। चलिए देखते हैं पाइसीज के सिंगल रह जाने का क्या रीज़न हो सकता है। तो पाइसीज के लिए कार्ड आया है द टावर. द टावर का मतलब है कि पाइसीज डरते हैं कहीं सामने वाला बदल ना जाए।
और इस वजह से वो मौका ही नहीं देते हैं किसी को और सिंगल रह जाते हैं। अगर पाइसीज चाहते हैं कि वो relationship में आए और सिंगल ज़िंदगी ना गुजारे तो उनको सामने वाले को मौका देना पड़ेगा और अपने डर को साइड में रखना पड़ेगा। तो मेरी बातों को ध्यान में रखिए और relationship की तरफ बढ़िए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। Thank you so much for watching this video.